पता है मम्मी, मेरा एक सपना है, मैं ना हवाई जहाज में बैठना चाहती हूँ। बेटा, साइकिल जैसी शक्ल लेकर ना एरोप्लेन में बैठने के सपने नहीं देखा करते, ठीक है? जा अंदर जाके बर्तन धो जा। इच्छाएं, चाहत, जिस पर हर इंसान जिंदा है, हर इंसान अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ चाहता है। जैसे फॉर एग्जांपल सलमान कटरीना से शादी करना चाहता है, बाहुबली कटप्पा को मारना चाहता है, मैं बहुत सारे सब्सक्राइबर्स चाहती हूँ। लाइफ में हम कुछ ना कुछ ज़रूर चाहते हैं। तो आज की जो वीडियो है ये इसी बारे में है कि कैसे हम अपनी इच्छाओं को, अपनी डिज़ायर को इंग्लिश में व्यक्त कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो आज की अपनी ग्रामर पाठशाला में बिना किसी बकबक के शुरू करते हैं अपने इस चैप्टर को। चलिए अब बात करते हैं अपनी इच्छा की। भाई या तो हमारी इच्छा Present में होती है तो पास्ट में, मैं चाहती हूँ या चाहता था, ऐसी होती है। तो पहले बात करते हैं Present की। Present में हमारे पास कौन कौन सब्जेक्ट होते हैं? लाइक सब्जेक्ट हमारे पास Present पास्ट में एक ही जैसे होते हैं, I, you, we, they, he, she, it, name. पहले बात करते हैं ही, she, it, name की। ध्यान रखना, हम बात कर रहे हैं want to, हम क्या लगाएंगे? want to, और टू के बाद आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ध्यान रखना, जब भी आप टू के बाद कोई भी फॉर्म लगाएंगे तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी, ठीक है? ये ग्रामेटिकल रूल है। अब बात करते हैं हम अपने सेंटेंसेस को कैसे बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल देखिए, दो वर्ब होंगे। मैंने कहा वो कार खरीदना चाहती है। अब भाई Present है, किसकी बात कर रही हूँ मैं? किसी लड़की की बात कर रही हूँ। खरीदना चाहती है तो क्या होगा? She want to purchase car. लेकिन ये गलत है, यहाँ पर want के साथ क्या लगेगा? एस लगेगा। टी के बाद क्या लगेगा? एस। क्यों लगेगा? अगर आप ध्यान देंगे, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, जब भी आप थर्ड पर्सन की बात करेंगे, ही, she, it, name की Present में बात करेंगे, तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ईएस लगाएंगे। अब क्वेश्चन ये होगा, भाई हमारा यहाँ पर वर्ब तो खरीदना है, बाय है, और वो तो टू के बाद है। तो एक चीज बता दूं, वांट भी वर्ब है। किस चीज का काम हो रहा है? चाहने का। और भाई क्या चाहती है? खरीदना। तो यहाँ पर दो वर्ब है। तो जो पहला वर्ब होगा, मतलब कि जो वांट होगा, जो शी के बाद आ रहा है, वो क्या होगा? उसके साथ एस आपको लगाना पड़ेगा। और बाकी जो दूसरा वर्ब है जो टू के बाद है, वो आए क्या होगा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। चलिए कुछ एग्जांपल ले लेते हैं, बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने कहा वो कार खरीदना चाहती है, तो she wants to purchase a car. S क्यों आया, ES क्यों नहीं आया? क्योंकि वांट के लास्ट में टी है, ना तो ओ है, ना तो एक्स है, ना तो CH है, ना तो SH है, ऐसा कुछ भी नहीं है, इसलिए क्या आया? एस आया। तो सेंटेंस क्या बना? She wants to purchase a car. दूसरा सेंटेंस लेते हैं, मैंने कहा वो पढ़ाना चाहता है। अब भाई वो पढ़ाना चाहता है तो वो के लिए क्या आएगा? ही।
ही के साथ क्या लाऊंगी, वांट, भाई चाहने का काम है, क्या चाहता है, पढ़ाना, तो टू के बाद टीच आ जाएगा। अब इसको पूरा सेंटेंस सही से लेते हैं। ही want to teach और wants to teach, wants to teach, he wants to teach. अगर मैं कहूँ वो इंग्लिश पढ़ाना चाहता है, he wants to teach English. अब और एक सेंटेंस लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा अमर तुमसे बात करना चाहता है। अब देखिए दोबारा है, नाम है अमर, थर्ड पर्सन, तो क्या होगा, Amar wants to talk to you, Amar wants to talk to you. अब ये तो बात हुई थर्ड पर्सन की, कैसे आप थर्ड पर्सन के साथ वांट्स के वांट्स लगाएंगे। अब बात करते हैं आई you we दे, बहुत सिंपल है, जैसे कि हमने पढ़ा था कि आई you we दे के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, तो दोनों ही जो वर्ब होंगी वांट भी और जो अलग वर्ब होगी जो टू के बाद आएगी वो भी Verb first form ही रहेगी। जैसे कैसे, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, I want to tell you something, क्या होगा, I want to tell you something. तुम मुझे मारना चाहते हो, you want to beat me. या मैंने कहा तुम मुझसे लड़ना चाहते हो, you want to fight with me. ठीक है, इसी तरीके से मैंने कहा हम कुछ कहना चाहते हैं, we want to say something, we. अब इसी तरीके से मैंने कहा हम पढ़ना चाहते हैं, we want to study. वो स्कूल जाना चाहते हैं, अब उनके लिए क्या लगाऊंगी, दे, तो क्या होगा, they wants और want, want, they want to go to school. इतने सारे पॉजिटिव सेंटेंस हो गए। सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है, यहाँ पर हम दो वर्ब ले रहे हैं, एक तो वांट, वो भी अपने आप में वर्ब है, चाहना, और उसके बाद हम क्या चाहते हैं, दूसरा वर्ब। टू के बाद जब भी कोई वर्ब आएगी वो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। टू से पहले जो आपका वर्ब है यानी कि जो वांट है वो ही आप कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। अब बात कर लेते हैं इसकी नेगेटिव फॉर्म की कि कैसे आप नेगेटिव सेंटेंसेस बनाएंगे प्रेजेंट में। जैसे कि मैंने आपको कहा था ही, she, it, name, इनका हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, डज। जब नेगेटिव सेंटेंस बनाना शुरू करते हैं तब क्या लगाते हैं, डज। और आई, you, we, दे के साथ क्या लगाते हैं, do. Sentence ले लेते हैं, मैंने कहा वो तुमसे बात नहीं करना चाहती, तो she does not want to talk to you. अब ध्यान देने वाली बात है भाई, डज not आ गया, और हमारा रूल क्या कहता है, जब भी आप डज लगा देंगे तब आपको एस या ES की जरूरत नहीं है। तो अब यहाँ पर वांट नहीं आएगा, क्या है, वांट्स नहीं आएगा, वांट आएगा। तो मैंने बोला वो तुमसे बात नहीं करना चाहती, तो she does not want to talk to you. Helping verb does ही है, वांट वर्ब है, ध्यान रखना है इसका। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, वो इंग्लिश नहीं पढ़ाना चाहता, तो कैसे होगा, he does not want to teach English.
अमर इंग्लिश नहीं बोलना चाहता, Amar does not want to speak English. Khushi English नहीं सीखना चाहती, Khushi does not want to learn English. Does not want and then to and then आपका जो भी अदर वर्ब है। तो बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। अब बात करते हैं आई, you, we, दे, इनको आप कैसे यूज करेंगे। आई, you, we, दे की Present में हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? गुड, do होती है। अब भाई तो फिर क्या होगा, want ही रहेगा और आपकी बाकी जो वर्ब होगी, जो टू के बाद दूसरा वर्ब आएगा वो तो Verb first form ही रहेगा। चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाना चाहती, तो कैसे बोलेंगे? आई के साथ do, negative है नॉट, तो क्या होगा? I do not want to teach English. इस तरीके से मैंने कहा तुम स्कूल नहीं जाना चाहते, you do not want to go to school. इसी तरीके से मैंने कहा हम स्पेनिश नहीं सीखना चाहते, we do not want to learn Spanish. अब भाई मैं किसकी बात कर रही हूँ? अपने नेगेटिव डिजायर की बात कर रहे हैं कि भाई नहीं चाहते, तो इसीलिए। अब इस तरीके से मैंने कहा दे के लिए एक सेंटेंस बना लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा वो स्कूल नहीं जाना चाहते, तो क्या होगा? They do not want to go to school. कहने का मतलब है डोंट लगाने पर आपका जो वर्ब रहेगा वांट, वो तो वांट ही रहेगा, क्योंकि हमने पढ़ा था कि जब भी हम डू लगाएंगे जो फॉर्म है, वर्ब है, वो क्या रहेगा? हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहेगा, और टू के बाद जो दूसरा वर्ब लगाएंगे वो हमेशा वो क्या रहेगा? वो भी Verb first form में रहेगा। तो पिछला जो चैप्टर है सिर्फ उसको थोड़ा सा ध्यान में देना है कि क्या रूल है, क्योंकि उसी रूल पर बेस्ड आपके जो चैप्टर है, क्योंकि वांट भी वर्ब है और जो हम टू के बाद लगा रहे हैं वो भी क्या है? वर्ब है। अब बात करते हैं पास्ट सेंटेंसेस कैसे बनेंगे। हमने एक चीज पढ़ी थी, जब पास्ट पॉजिटिव हम बनाएंगे हमें क्या चाहिए? वर्ब की सेकंड फॉर्म चाहिए, और सारे जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं, I, you, we, they, he, she, it, name, सबके साथ वर्ब का सेकंड फॉर्म लगेगा। तो अब हमारे पास दो वर्ब है, एक तो है वांट और दूसरा जो भी हम यूज कर रहे हैं। तो भाई अब मैंने कहा पहला जो वर्ब है वो आपको कॉन्जुगेट करना है, वो आपको उसका सेकंड फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म जो भी है उसको चेंज करना है। तो अब सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगा वांट का? वांटेड, पॉजिटिव में। जैसे मैंने कहा मैं तुमसे बात करना चाहती थी, तो कैसे बन गई? I wanted to talk to you. For example मैंने कहा कि वो स्कूल जाना चाहती थी, she wanted to go to school. Want की जगह क्या आ गया? वांटेड। इस तरीके से मैंने कहा कि मैं तुम्हें पीटना चाहती थी, I wanted to beat you. हम मोबाइल खरीदना चाहते थे, we wanted to purchase cell phone. तो यहाँ पे सिर्फ मैंने क्या किया, वांट का सेकंड फॉर्म लगा दिया वांटेड, तो मेरा पास्ट में पॉजिटिव में मेरी पास्ट डिजायर बताने के लिए मैं क्या करूंगी, वांट को कॉन्जुगेट कर दूंगी। वांट का सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगा, वांटेड, और बाकी जो टू के बाद वर्ब है वो फर्स्ट फॉर्म में आएगा। अब बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस कैसे बनाएंगे। भाई नेगेटिव में हमारे पास क्या हेल्पिंग वर्ब थी पास्ट में, डिड, तो बस वही करना है। और जब डिड हम लगाते हैं तो वर्ब का कौन सा फॉर्म लगता है, फर्स्ट फॉर्म। तो बस अब वांटेड की जगह क्या हो जाएगा, वांट हो जाएगा नेगेटिव में। फॉर एग्जाम्पल, मैं तुम्हें कॉल करना नहीं चाहती थी, तो I did not wanted to call you. इस तरीके से मैंने कहा कि तुम मुझसे बात करना नहीं चाहते थे, you did not want to talk to her. या फिर मैंने बोला कि हम स्कूल नहीं जाना चाहते थे, we did not want to go to school. वो कार नहीं खरीदना चाहते थे, they did not want to purchase car. मैं स्कूल नहीं जाना चाहती थी, I did not want to go to school. Shukla पढ़ना नहीं चाहता था, Shukla did not want to study. तुम इंग्लिश नहीं सीखना चाहते थे, you did not want to learn English. तो यहाँ पर सिर्फ मैंने क्या किया, did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म, मतलब कि जो did not के बाद जो मेरा वांट था वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ही आया। Did not के बाद क्या आएगा, वांट, और टू के बाद मेरा Verb first form. मैं दोबारा कह रही हूँ, जो पहला चैप्टर है verb first form second form कैसे यूज होगा, do does did, बस आपको वो ध्यान रखना है और फिर आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा कि कैसे आप verb first form second form do does did use करके सारे तरीके से अपनी इंग्लिश को बहुत बेहतर बना सकते हैं और बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो बहुत ईजी था ये चैप्टर, सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि Present में आपको पॉजिटिव सेंटेंस में ही शीट के साथ वांट्स कर देना है। जब भी आप अपने डिजायर बता रहे हैं आई you we दे के साथ वांट रहेगा। पास्ट में जब भी आप पॉजिटिव बताएंगे तो वांटेड हो जाएगा, और जब आप नेगेटिव बताएंगे तो did not के साथ वांट लगाएंगे और do does के साथ भी वांट लगेगा। और सिर्फ एक चीज और ध्यान रखनी है, टू के बाद जब भी कोई वर्ब आता है वो हमेशा Verb first form आता है, ठीक है। बस आपको इतना ध्यान रखना है। और जो भी चेंजेस होंगे वो वांट में होंगे और किसी में नहीं होंगे, क्योंकि जो नेक्स्ट वर्ब होगा वो दोबारा मैं कह रही हूँ वर्ब फर्स्ट फॉर्म। तो अब अगर मैं बोलूँ अब मैं क्लास फिनिश करना चाहती हूँ तो कैसे होगा, now I want to finish this class, अब मैं इस क्लास को फिनिश करना चाहती हूँ। तो खैर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप सेंटेंसेस भी लिखिएगा कि आपकी क्या डिज़ायर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और भी मज़ेदार ग्रामर चैप्टर्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।